हेलो दोस्तो वेलकम टू आकास एमकेब सॉलिशन स्रीज और आज हम देख रहे हैं कैमस्ट्री की एमकेब फॉर पार्ट टू क्यूशन नमर 16 से 30 तक इस एमकेब का भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जाएगा डाउनलोड करके खुद से भी सॉल कर सकत हैं तो क्यूशन नमर 16 फटाफट दा इलक्ट्रोन आइडेंटिफाइड बाई क्वान्टम नमबर एन दे रखा है एन और एल दे रखा है यह दे रखा है और कैन बी प्लेस्ट इन ओडर ओफ इंक्रीजिंग एनर्जी फ्रोम दर लोवेस्ट तू हाइस्ट यानि कि हमें ए एनर्जी कैसे देखते हैं एनर्जी देखते हैं एन प्लस एल से जिसकी एन प्लस एल की वैल्यू मैक्सिमम होगी उसकी एनर्जी भी सबसे ज्यादा मैक्सिमम होगी और जिनमें एन प्लस एल की वैल्यू सेम होती है उनमें देखते हैं कि जिसमें एन की वैल्यू ज्यादा होगी उनमें energy maximum होगी यान कि कब सबसे पहले तो यह वाला देखते है n प्लस l जब n प्लस l दो में same हो जाता है तो फिर n की value देखते हैं जिसमें n की value जादा वो e max जादा तो यहाँ पर देखते हैं first option में क्या हो रहा है n equal to 4 plus l equal to 1 कितना हो या 5 second option में 4 plus 0 कितना हो या 4 third option में 3 plus 2 यह कितना हो या 5 और fourth option में 3 plus 1 कितना हो या 4 अब इनमें सबसे ज़्यादा energy किसकी होगी या तो इसकी या इसकी क्योंकि जिसमें n plus l की value maximum है अब n plus l की value same होने पर क्या देखते हैं सबसे पहले अपन n की value देखेंगे अब यहाँ पर कि जिसमें n की value ज़्यादा होगी उसकी energy भी ज़्यादा होगी अब यहाँ पर देख रहे हैं सबसे ज़्यादा energy किसकी होगी फिर उसके बाद थरड वाले की energy उससे ज़्यादा होगी फिर अब इन दोनों में 4, 4 यानि कि n प्लस l की value same है, तो यहाँ पर n की value देखेंगे, अब यहाँ पर n की value किसकी ज़्यादा है, 4 यानि कि फिर second वाले की value ज़्यादा है, फिर उसके बाद 4 वाले की, तो यह कोई ऐसा option, option first correct हो गया, question number 17, which of the following statement regarding size square is not correct, हम जानते हैं कि size square क्या होता है, electron probability होता है size, उसका square, size square होता है, जो की negative नहीं हो सकता कभी भी, इस तरह से होता है, कि जैसे यह size की value, इस तरह चल ज़्यादा है, size की value पे, तो यह जो size square होगा, यह यानि कि यह negative वाला भी square करेंगे, तो negative का square भी क्या हो जात यहानि कि size negative positive हो सकता है, लेकिन size square क्या होगा केवल positive होगा, क्योंकि उसमें क्या है size value क्या होगा, तो उसका square positive होगा, तो यहां भी first option निकलत हो गया, it is proportional to electron density, सही बात है, यही बताता है electron probability को, और it is directly proportional to probability of finding the electron, सही बात, एक यह बात होगी, तीसरी भी यही बात होगी, the electron in size is normalized wave function, wave function होता है, which of the following orbital has three angular nodes, question number 18, कि which of the following orbital has three angular nodes, angular node हम जानते है, क्या होता है, angular node, क्या formula होता है, angular node का n, l के equal होता है, कि यहां पर जा जितने l होगा, उतना ही angular node होगा, l क्या होता है, एजी मुतल, quantum number होता है, तो यहां पर s के लिए l के value कितनी होती है, 0, और d के लिए l के value कितनी होती है, d के लिए 2, p के लिए 1, और f के लिए कितनी होती है, 3, ऐसे होता है, s, p, d, और f, तो l के value होगी, 0, 1, 2, 3, ऐसे याद कर सकता है, तो यहां पर angular node कितनी है, 3 पूच रहा है, 3 कौन से म सबसे कम होती है उसमें सबसे पहले इलक्ट्रोन को फिल किया जाता है उसके बाद से इंक्रीजिंग मोटर में चलता रहता है n plus l के value same होने पर n देखते हैं जहां पर n के value जादा होगी फिर वो देखते हैं लेकिन ये case hydrogen के लिए नई valid है hydrogen में क्या होता है क्यों थे लम गे एनि देखते हैं यानि कि hydrogen में 1s 2s 2p 3s 3p ईसा electron configuration का निमर चलते रहते हैं तो hydrogen में n प्लस l नहीं देखते हैं यहां पर hydrogen direct n देखते हैं यान कि n सेम है तो energy भी सेम होगी n जादा है तो energy भी जादा होगी यानि कि यहां पर 2s और 2p की energy सेम होगी दोनों की क्योंकि यहां पर number of n सेम है यहां पर 3s और 3p की energy सेम होगी क्योंकि आपर number of n same है तो यह क्या कर रहा है n-1d sub cell is always lower in energy than ns किस देख लेता है अपन n-1 n-1 n की equal value मान रहा है है अब 4 मान रहा है यहां पर 4 तो 4-1 कितना होगा 3d sub cell is always lower in energy ns अब n क्या मान सकते है है 4 4 ही होगा इसके लिए भी और s की value यह कि इसकी एनर्जी 4S से हमेशा कम होती है 4S की एनर्जी कितनी होगी 4 और 3D की एनर्जी N पलस L से देख रहे है बन यान कि आप N की वाल्यू 4 S की लिए L की वाल्यू 0 होती है अब 3 N की वाल्यू होगी और L की वाल्यू D के लिए कितनी होती है 2 यह होती है तो यह कतना होगा 5 और यह कितना होगा 4 चलो यहाँ ठीक होगा लेकिन अपर अपनमाने n इक्वाल्टो 3 तो यहाँ पर 3 यहाँ किया होगा 2d और यहाँ पर कितना होगा 3s अब 2d के लिए 2 2-2 कितना हो गया 4 3 के लिए 3 ब्लस 0 कितना हो गया 3 अब हापर आपन क्या देख रहे हैं कि जो n-1d की energy है हमें इसे क्या रही है ज्यादा किस से NS चे ज्यादा यहीं देख रहे हैं तो यह क्या कह रहा है lower लेकिन यह पर क्या रही है highest आठ यह यह होकि यह होती है उस से तो क्या हो गया इंकरक्रक्ट होगा है इस्टेटमेंट दो ज़ेयर पिद भी गयर सबसेल माईनस गहें पर वन कि अपर होते हैं कि अब यहां पर एक एर्फ और यहां पर क्या होगा फोर पी अब फ्री ऐप के लिए n प्लस l कितना हो जाएगा 3 प्लस 3 6 हो गया यहाँ पर 4 प्लस 1 5 हो गया चलो अब एक के सोर देख लेते हैं n इक्वल टू 3 तो यहाँ पर क्या मन रहे हैं 3 माइनस 1 f और यहाँ पर कितना हो गया 3 3p हो गया यहाँ पर 2f और यहाँ पर 3p अब 2f के लिए क्या कर देंगे 2 प्लस 3 कितना हो गया 5 और 3 प्लस 1 क्या हो गया 4 तो ज़्यादा ही आ रही है हमेशा तो यह वान करेक्ट हो गया अब देखते हैं यह 5d is lower in energy than 4f 5d कितना होता है n प्लस l 5d में n की वैल्यू 5 5l की वैल्यू के लिए कितनी होती है 2 तो यान की यार्य सेवन और 4f में कितना आगया 4f यान की 4 प्लस f की वैल्यू 3l यान की आगया 7 अब यहाँ पर क्या देखेंगे n प्लस l की वैल्यू सेम होने पर आपन देखेंगे जिसमें न नमबर ओफ यान जादा होंगे वह यान की 5d की एनर्जी जादा है किससे 4f से इसने तो कम लिख दिया गलत हो गया अब 6p is lower in energy than 5d अब 6p के लिए कितनी होगी energy 6 plus p के लिए 1 और क्या कर रहा है 5d 5 के लिए 5 और l की वैल्यू कितनी होती है 2 तो यान कितना आगे 7 यह भी 7 तब यहाँ पर n plus l की वैल्यू से तो n की वैल्यू जादा होगी वही यहाँ पर n की वैल्यू 6 है और यहाँ पर n की वैल्यू 5 है तो n की वैल्यू जादा मतलब energy भी जादा जब n plus l से मैं तो तो यहाँ पर यह भी गलत होगया यह भी गलात हो गया, second option correct हो गया अपना, question number 20, which electronic level allows the hydrogen atom to absorb a photon but not immediate a photon, यानि कि इसमें कह रहा है कि कौन सा electronic level एक photon absorb तो कर सकता है लेकिन उत्सर्जित नहीं करता है, immediate नहीं कर सकता, तो कौन सा नहीं कर सकता है, अब देखते हैं, hydrogen के लिए कैसे लिखेंगा है अपन, 1s, 2s, 2p, 3s 3p, यह क्या होता है, electronic configuration होता है, अब hydrogen क्या होता है, एक electron होता है, एक electron यानि कि इसका electron configuration क्या होगया, 1s, 1 अब मालों कि यह energy एफ्जोर कर रहा है तो यानि कि electron क्या जाई कि 1s से 2s में चला जाएगा और कर रहा है तो 2s से 2p में चला जाएगा तो यानि कि इसके पास आगे जाने के लिए option है इसके पास कि यह energy ले सकता है लेकिन यह जब है यह अपनी lowest number energy में यानि कि lowest energy है इसके पास 1s1 इससे कम में तो जा ही नहीं सकता है तो यानि कि ये इलक्टोल निकाल की जाएगा कहां पे इसके पास तो जाने के लिए कोई option ही नहीं है तो इलक्टोल नहीं उत्सर्जित नहीं कर सकता है तो कौन सा option हो गया 1s फस्ट वाला टूशन नमबर 21 दा और्बिटल एंगुलर मुवमेंट आवा 4f इलक्टोल इस अब एंगुलर मुवमेंटम के लिए formula क्या होता हम जानते हैं की root l l plus 1 h upon 2pi ये क्या होता है formula होता है अब यहां पर root l की value कितनी 4f के लिए l कितना हो गया f के लिए हम जानते है l कितना होता है 3 तो हैनकी 3 into 3 plus 1 और ये h upon 2pi हो गया अब ये कितना हो गया 3 into 4 root में और h upon 2pi तो ये कितना हो गया 12 root h upon 2pi तो ये को हैसा option second correct हो गया तो इस नमबर 22 ये दे रखा है vanadium electronic इसका वो दे रखा है atomic नमबर दे रखा है chromium magneze और fe दे रखें which will have the highest magnetic moment अब highest magnetic moment भूच रहा है magnetic moment क्या होता है mu equal to root n n plus 2 both magnetron चीह होता है magnetic moment का formula अब यहाँ पर एन क्या होता है number of unpaired electron कि अब वह अनपेड इलक्ट्रोन का पता कैसे चलता है अपने को electronic configuration से अब सबसे पहले अपने को vanadium का electronic configuration लिखना होगा अब वैनेडियम का electronic configuration लिखते हैं वह कितना हो जाएगा यान कि यहाँ पर कितना एपन लिख सकते हैं इससे पहले कौन सा वह आता है noble gas organ और फिर क्या लिख सकते है organ के बाद 3D complete हो जाता है यानि कि 4s2 में fill करते हैं और उसके बाद 3D में fill करते हैं तो organ आ गया 18 पर यानि कि 18 तक तो 18 यहाँ पर complete होगे अब 2 इसने ले लिए कितने होगे 20 अब यहाँ रहा है 3 पर यानि कि D में कितने बज़गे 3 अब यहाँ पर number of unpaid electron कितने होंगे 4s2 में यह 4s2 और यह 3D 3 देख रहे हैं तो 4s2 में दो electron वर रखें और 3D 3 में 3 electron यहाँ यानि कि यहाँ पर n equal to कितना या 3 अब देख रहे हैं chromium में जो 24 number प्यार है chromium में कितना हो जाएगा organ और यह कितना 4s अब यहाँ पर देख रहे हैं अपन करेंगे 2 और 3D कितना कर देंगे 4 लेकिन हम जानते हैं कि half filled और full filled के लिए electronic configuration stable होता है यानि कि उसकी energy ज्यादा होती है और हर कोई अपनी energy ज्यादा करना चाहता है यानि कि यहाँ से इसका normal electronic configuration अपने हिसाब से यह होना चाहता है लेकिन यह चारी है यानि कि यहाँ पर क्या होना चाहता है यह electronic configuration होना चाहता है लेकिन यह अपनी energy को और stable यानि कि बढ़ाने के क्या कर रहा है एक electron यहां से यहां पर आ जाता है excited होके यहां आ जाता है तो यहां कि यह कितना हो गया अब इसका electronic configuration कैसे लिखेंगे अब यहां पर नमबर ओफ अब इसी तरह मैगनीज का देखेंगे मैगनीज में कितना होता है 25 तो उसका कैसे लिखते है यह आरगन और 4S2 और 3D5 इसमें तो पहले से तो S को करने जुरूत ही नहीं होगी तो S और यह P के लिए तो S में कितने है दो P में 5 यानि कि हाप N इकल टू कितना आ गया 5 और फिर बच गया गया मैगनीज के बाद में क्या दे रखाए F26 पे इसका कितना हो जाएगा और 4S2 और 3D6 अब 4S2 यान कि 2 इलक्ट्रोन S में अब 6 एलक्ट्रोन बढने किसमें D में इसमें कितने इनपे इलक्ट्रोन हो किए 1, 2, 3, 4, n इकल टो 4 जले जिसमें ज्यादा है अन पेड़ी एलक्ट्रोन अचमें सबसे ज़्यादा म्यू होगा उसका यहानिकि mu directly proportional n क्या रहा है न है अपने देख रहा है यहां से यान कि n ज्यादा होगा यहां कि इसने कि जाधा रहा है इसमें किसमें इए कितने होते हैं और सबसेंगे कितनी हो गए हम ने ऐसलिए कितनी हो गंद कितनी होगा दीजेड़ होगी ओपने कि निato टू से प्लस टू तक हो सकती है यह फाइफ आगे बीच में तो डी जाड़ी स्क्वाइर के लिए होती है वह वाल्यू जीरो तो कॉन्स आप्शन करेक्ट होगे इसमें फस्ट वाला करेक्ट होगे तूसे नमर ट्वांटिफॉर इन पर्जेंस ओफ कि external magnetic field F subcell is कि external magnetic field में F subcell कैसा ब्यावर करेगा वो देखता है कि जैसे सबसे पहले होता है कि normally क्या होता है यह एक F orbital है इसमें क्या होगे 7 इसके subcell होगे अब जब कोई external magnetic field नहीं है तो उस case में क्या होता है यह orbital होते है D generate होते हैं D generate मतलब इन सब की energy same होती है यानिで same level पर होते है इन सब की energy क्या होगी same लेकिन जैसे external magnetic field दे रहे हैं तो इन की energy क्या हो जाती है same नहीं रहते किसी की energy बढ़ जाती है किसी कम हो जाती है तो वह अपने को पता नहीं किसकी कम हो रहे है लेकिन क्या हो रहे है यह फिर non-degenerate हो रहे है, याणि क्या बोलता है पर non-degenerate तो है को ए ऐसा option 4, correct हो गया अब higher-fun no.25, size 420 की किसको represent कर रहे, यह है पूँछ रहा है, किसक याज रखा सब्सक्राइब 002, फस्ट वालत दिखाता है n को यहाँ पर n इकल टो होगा 4 n क्या होता यहाँ पर magnetic यह न होता है यहाँ पर principal quantum number और l क्या होता है ag-muthil quantum number l गया होगा 2 और m क्या होता है magnetic quantum number 0 होगा यहाँ यहाँ तो n के value 4 किसम में है यानिक इन दोनों में एन की value किया है four अब L की value two दे रखें यहां पे अब P के लिए L की value कितनी होते है one और D के लिए होती है two तो यह वाल ऑप्शन करेक्ट होगा अपने पास अब इसमें M की value zero, Z square के लिए M कितना होता है zero अपने इसमे 23 में देखा था अब यह अच्छा क्योशन कब हो जाता है यानि कि यहां पर लिख देता अब यहां पे N की value four है यहां पे भी N की value four है अब L की value भी D के लिए सबके लिए same होते है यहां पे D की value भी two यहां पे भी two अब M की value देखनी होती है यहां पे अब इसके लिए M की value zero होती है इसके लिए नहीं होती है यानि कि तब जाके यह दो अप्शन होते तो एक यह च दिखाते हैं probability of electron density यानि कि यह क्या होता है वेव फंक्शन को सो करता है तो त्री करेक्ट होगा है इसमें तूसर नमबर 27 दा ओर्बिटल डाइग्राम इन विच ऑबाव प्रिंसिपल इस वाइलेटड ओबाव प्रिंसिपल क्या बताता है यानि कि सबसे पहले electron low energy में possible उसमें low energy उसमें fill करते हैं उसके बाद high energy में जाते हैं तो यानि कि low energy को देखने के लिए उसने तरीका क्या बताया था हगए था सबसे पहले n पुलस l देखेंगे जिसका n पलस l जादा होगा उसकी energy जादा होगी लेकि N plus L कम होगा, उसकी energy भी कम होगी, अब N plus L की value सेम आने पर अपन N देखते हैं, जिसके लिए N जदा होगा, उसकी energy भी जदा होगी, तो पहले N plus L वाले में electron, कम वाले में electron fill करते हैं, उसके बाद high वाले में electron fill करते हैं, अब यहाँ पे देख रहे हैं, यान कि 2S, 2S के लिए N plus L की value कितनी होती है, 2S के लिए N plus L की value होगी अपने पास, 2 और S के लिए 0, यान कि 2, और 2P के लिए 2 और P के लिए कितनी होगी, 1, यान कि 3, यान कि ओब आओ, कि सिर्फ ये कह रहा है कि electron पहले इसमें वरे जाएंगे, फिर इसमें fill होगी, ये ठीक होगी, ये ठीक होगी, देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर ते किया ओवाव का ही देखना है, ये तो दूसरे के rule का पालन नहीं होगी और ये ठीक होगी, अब सेकिंड वाले में क्या है, 2S दे रखा है, तो यान कि N plus L कितना होगी है, इनके पास 2S के लिए 2 और दूसरा 2P, यान कि यहाँ पर हो lower energy में electron fill होंगे full तो यहनकी से पहले यह वाल electron यहां fill करना होता तो यह correct हो जाता हो बाव के नुझा लेकिन अब क्या हो गया incorrect हो गया second वाला question number 28 the energy of an electron is an atomic orbital of a multi electron atom depends on energy किस पर depend करती है n l plus l पर depend करती है और n plus l सेम होने पर n पर depend करती है लेकिन है तो यही न क्या है principle quantum number और यह क्या है azimutal quantum number इन दोनों पर depend कर रही है energy तो क्या होगे इसमें गलत हो गया only लिख दिया यह ठीक हो गया the principle is magnetic पर depend ही नहीं कर रही इस्पिन quantum number इस पर भी नहीं की principle azimutal magnetic और spin के लिए तो दो पर करती है बस तो correct हो गया d orbital with maximum electron density along two axis will be अब यहां पर दो d orbitals देखते हैं कितने होते हैं इसमें आते हैं एक तो आताथ d z square और एक d x square y square इसमें कौन सा आ गया d x y d y z और d z x इसमें आ गया यह आगी इसमें अब इनमें क्या होता है कि जो electron density होती है वो होती है point axis यानकि axis के ऊपर होती है लेकिन इनमें क्या होती है between the axis इनमें कुछ ऐसे होती है between the axis और इनमें होती है point axis अभी क्या पूछ रहा है d orbital with maximum electron density along two axis यानकि दोनों axis के along density किसमें होगी हम जानते हैं तो d z square और d x square y square में होनी चाहिए लेकिन d z square में क्या होगा क्यों एक के along की density और d x square y square में x के भी और y के दोनों के along होगी तो यानकि ज्यादा किसमें होगी d x square y square में अब देखरें कि उसे number 30 the correct electronic configuration of cu plus two iron देखते हैं cu plus two iron का correct configuration पूछ रहा है तो cu कितने number पर आता है 29 पर आता है और इसका electronic configuration कितना होता है normal इससे पहले एक noble gas 4s2 और 3d9 यह होना चाहिए था लेकिन exact होता है है 4s1 और 3d यह chromium की तरह half field और full field में stable ज़्याद होता है चाहने कि 3d को क्या कर रहे है full field कर रहे है ऐसे हो गया यानकि 4s1 और 3d में full है इस तरह से हो गया अब पलस two जा रहे है पलस two जाएंगे तो क्या हो गया पलस two जाएंगे यहां से जाने की यहां और पलस two चले गए यहां से चैनके से दो इलक्ट्रों कम कर दी अब एक लग्ट्रों तो यह वाला देगा सबसे बाहर होता है वोजी देता है